अलालेकूम फ्रेंड कैसे हो इंश्याला ठीक ठाक से होंगे आज की रेसीपी मेरी कुछ नहीं है जो कि मैं इस टीप्स बता रही हूँ जो मेरी फ्रेंड से मुझे कमेंट किया था कि मेरे पास में कुछ रात के जैसे चावल बच गया दाल बच गई या सालन बच गया तो मिल्सान को ब Task sammaड P व्हेरा इसे पाम में यह प्रीष होना इस इक प्राइश भीखा दाल नहीं है जो कि अभी यह टेस्ट उतना नहीं देगी, तो हमने इसे फ्रेश करना है, तो इसे हमने कड़ी पते से बगार लें, लसन से बगार लें, बट इसे किसी से बगार सकते हैं, जो कि मैं आपको बताती हूँ, कि इसे किस तरीकी से बगार ना है, तो यह स्पाइसी नहीं है, तो म तो आप इसको राइजीरे से ना दें बगार सिर्फ कड़ी पते का बगार दे ये फ्रेश हो जाएगी आपकी दाल तो और ये मेरे पास कर गोश का सालान ग्रेवी है जो के मेरे पास इतना बचा कर रखा था वीडियो के लिए तो मैंने इसे ग्रेवी और ये मेरी थोड़ी से स्पाइसी हो लगए थी तो मेरे बचों को नहीं पसंद स्वेश करना है इसे मैं तरीकी से फ्रेश किया जाएं तो इसे लिए मेरे पास एक टीफेर जो के फ्रेश करने के लिए हमें तरगा लगाना एकمة लिए जिते धिना मिर्ची का नब लगा या यह Communist तो आपको फ्रे आपको जो पसंद आई गड़ी पत्ती का तड़का लगां और यह इसका अंडे का तड़का लगाई तो आपको मैंने सब बता देती ओ किस तरीकी से तड़का लगाना है बट यह औप्शनल है मसके से ही आप तड़का लगा है तो ज्यादा टेस्स का अच्छा आएगा इसलिए आपके मैं यह बटर है एक कप वॉटर है जो के मैं इसमें एट कर लूँगी क्योंकि यह गरम होगा इसके लिए तो हमने इसे गरम करने लेना है गरम करने के बाद में यह तीन और इसके लिए और इसे कंटीनियो चलाते रहे हमें आमलेट में ही बनाना है यह बुर्जी जैसे प्रेक्टर में आया है यह हो चुके मैंने अंडे का तड़का लगाया आपको जो पसंद आया आप उस चीज का तड़का लगा सकते हैं मसके के साथ में तो यह मैंने इसमें एट कर लिया और इसमें नमक मैंने अंडे में नहीं दाला था आपने भी नहीं दालना अगर आपके इसमें सालन में नमक जादा हो गया है तो आपने अंडे में नमक नहीं दालना रात की चावल जो है मैंने आपको बताया थे और यह मेरे पास फ्राई ओनियन है जो बटर यूज़ करना है यह एक क्योब है जो कि मैंने इसमें ही डाल दूँगी जो दम पर मेल्ट हो जाएगा हमने दाल बगारनी के लिए सिर्फ आदा चमच मेरे दाल स्पाइसी नहीं थी तो आदा स्पुन मैंने मिर्ची पॉडर ले लिया और आदा स्पुन मैंने सामर मसाल का पॉडर मैंने यूज़ किया तो इसे थोड़ा सा गीला कर लें पॉड़र ना दाल लें पॉड़र करने से बगार जल जाता है इस लिए मैं थोड़ा से गिला करकी तर्थ हूं तो इसे दाल देंगी दाल का तडखा है और ये तड़का हमने डाल में डाल देने हैं ये हो गए हमारी फ्रेश डाल देखे कितने अच्छी तरीके से कलर आएगा कोई बताई नहीं सकता है कि ये कल की डाल है ऐसे लगे हैं भी बनाएं है देखे मेरे ये रात के रखे वे राइस और ग्रेबी और डाल मेरे बन चुके हैं जो कि इसे मैंने फ्रेश कर लिए ये देखे चावल मेरे कितने सॉफ्टली बने हैं देख रहे हो इतने सॉफ्ट बने हैं मेरे राइस और टीस्ट में भी बहुत अच्छे बने और ये मेरी ग्रेबी है जो कि ये मैंने अंडे से इसको वो कर लिए बगार अगर आपको जो भी पसंद है आप उससे ब्लाइब और यह मेरे पास दाल है देखें ताल भी मैने कितनी अछी तरीकी से इसे प्रेश कर लिए तो आपके पास भी जो भी बचता है आप उसे फ्रीज़र करने के बाद में से तढका लगा दे तो आपको जो भी बच्टा है वो फ्रेश हो जाएगा आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट्स कीजिए और सस्क्राइब करना ना भुलिए थैंक यू अला अफीस